नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है अनअकैडमी के ऊपर। पुनः आज नए 3 जून के current affairs के साथ में मैं Lokendra Singh आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं दोस्तों। बस हम लोग कुछ ही देर में हमारा करंट अफेयर का सेशन जो है उसको स्टार्ट करते हैं। बस मुझे 30 सेकंड का समय दे दीजिएगा आप सभी लोग, क्योंकि 30 सेकंड के अंदर सभी लोग उपस्थित हो जाएंगे क्लास में। काफ़ी सारे लोग वैसे तो उपस्थित हो गए हैं, है ना। Okay, good evening Shubham ji, good evening S J Mojo ji, Swati Mishra, Nidhi Nitya ji, Samiksha ji, Sudha Rajput ji, सभी लोगों का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब करंट करंट अफेयर के सेशन के अंदर। ठीक है, जब तक हम लोग बाकी की इंफॉर्मेशंस मैं आप लोगों को दे देता हूं दोस्तों। बाकी की इंफॉर्मेशंस जो है वो कुछ इस तरीके से हैं कि आप लोगों की Unacademy MPPSC चैंपियनशिप जो है उसका सीरीज 2 स्टार्ट हो गया है और उसके अंदर 5 फ्री मॉक टेस्ट होने हैं, जिससे जिनमें से 2 फ्री मॉक टेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं। अब तीसरा फ्री मॉक टेस्ट जो है वो होने वाला है। तीसरा फ्री मॉक टेस्ट जो है वो 14 जून को होने वाला है। तो 14 जून के इस फ्री मॉक टेस्ट के अंदर देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है 14 जून। ये 14 जून का फ्री मॉक टेस्ट जो है आप लोगों का, उसके लिए आप लोगों को इनरोल करना पड़ेगा। और इनरोल करने के लिए आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे 14 जून वाला जो फ्री मॉक टेस्ट है उसका इनरोल कर लीजिएगा, वहां पर लिंक दिया हुआ है। ठीक है, जितने भी लोग ऐसे हैं जिन लोगों ने इनरोल नहीं किया है 14 जून वाले इस फ्री मॉक टेस्ट का, वो वहां जाकर के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे जाकर के और इनरोल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो 14 जून वाला भी जरूर देना है हम लोगों को, क्योंकि वो भी हमारी तैयारी में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगा। इसके अलावा अनअकैडमी के द्वारा एक MPPSC 2020 का टारगेटेड बैच स्टार्ट किया हुआ है, जो कि 3 जून मतलब कि आज से ही स्टार्ट हो गया है। ओके, आज से ही ये स्टार्ट हो गया है। इसके अंदर कुछ एजुकेटर्स की क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो गई, धीरे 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 सभी एजुकेटर्स की क्लासेस इसमें स्टार्ट हो जाएंगी। इस बैच के अंदर जो कि टारगेटेड प्रीलिम्स का बैच है दोस्तों, उसमें मैं Lokendra Singh आप लोगों को इंडियन पॉलिटी और इंडियन ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूँ। इसके अलावा काफ़ी सारे बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण एजुकेटर्स इसके अंदर हैं। Hari Singh Rajput sir, Abhishek Kumar sir, Amit Shukla sir, Arun Pratap sir, मैं Lokendra Singh, Roop Singh Yadav sir, Sanjay Bhatnagar sir, Varun Mudgal sir, सभी बहुत ही अच्छे अच्छे एजुकेटर्स इस इस बैच के अंदर हैं दोस्तों। आप लोगों को इसको इसका ज़रूर जो है सदुपयोग करना चाहिए। मैं Lokendra Singh इसके अंदर आप सभी लोगों को मालूम ही है, इंडियन पॉलिटी और इंडियन ज्योग्राफी दो सब्जेक्ट में इसके अंदर दोस्तों पढ़ाने वाला हूं आप लोगों के लिए। इसके अलावा अनअकैडमी ने ऑलरेडी एक पहले से बैच MPPSC 2020 के लिए ऑलरेडी से स्टार्ट किया हुआ है। उस बैच के अंदर भी सारे बहुत ही अच्छे अच्छे एजुकेटर्स हैं दोस्तों, और उसमें मैं Lokendra Singh आप लोगों को इंडियन ज्योग्राफी पढ़ाने वाला हूं। तो ये ऑलरेडी बैच स्टार्ट हो चुका है ट्वेंटी ऑफ मई से। तो सभी लोग जिन लोगों को MPPSC 2020 की तैयारी करनी है वो लोग इन बैचेस के साथ में जुड़ जाइए। ओके, और मेरे दो इंडिविजुअल कोर्सेज ऑलरेडी चल रहे हैं दोस्तों। वो जो दो कोर्सेज है मेरा, एक मध्य प्रदेश का कोर्स चल रहा है इस मध्य प्रदेश के कोर्स के अंदर मैं प्री प्लस मेंस का पूरा पढ़ा रहा हूँ और प्री प्लस मेंस बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं यहाँ पर पढ़ाते हुए चल रहा हूँ ताकि आप लोगों को बार बार मध्य प्रदेश पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। हम लोग बार बार मध्य प्रदेश पढ़ते हैं तो बार बार आप लोगों को मध्य प्रदेश पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस क्लास के अंदर दोस्तों। इसके अलावा मेरा एक जो है इंडियन पॉलिटी का भी बैच चल रहा है जिसमें मैं प्री प्लस मेंस पढ़ा रहा हूँ, ओके। और इस प्री प्लस मेंस के अंदर मेरी सेवन पी एम पर क्लास होती है, जो कि इस क्लास के तुरंत बाद मेरी क्लास वो होती है, जिसमें मैं आज पुनः लोकपाल और लोकायुक्त के ऊपर बात करने वाला हूँ। तो जितने भी लोगों को लोकपाल और लोकायुक्त की अच्छी जानकारी चाहिए दोस्तों और वो प्लस पर हैं, वो सभी लोग मेरी क्लास जरूर अटेंड करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है लोकपाल लोकायुक्त, प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। इसके अलावा ये जो मेरी एमपी की क्लास है वो 8:30 मॉर्निंग में होती है, ठीक है। अब आगे की बात करें दोस्तों तो जितने भी कोर्सेज स्टार्ट हुए हैं, मेरा जो कोर्स है वो इंडिविजुअल कोर्स है, दो बैचेस स्टार्ट हो गए हैं जैसा कि मैंने आप लोगों को बता दिया है, ओके। इसके अलावा मेरे जो कोर्सेज हैं, इन सभी कोर्सेज का अगर आप लोगों को लाभ लेना है तो आप लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप लोग मेरा कोड जरूर यूज करें, लोक live L O K L I V E. इस कोड का यूज करके आप लोग दस प्रतिशत का डिस्काउंट प्राप्त कर जाएंगे। तो साल भर का जो आप लोगों का सब्सक्रिप्शन है जो कि सेवन थाउजेंड रुपीज का होता है वो छह हजार तीन सौ में पड़ जाएगा। इसके अलावा आप लोगों ने क्लासेस देख करके अनअकैडमी के क्रेडिट्स कमाए होंगे, उनके माध्यम से टेन परसेंट आप लोगों को और डिस्काउंट मिल जाएगा। तो पूरा का पूरा जो आप लोगों का साल भर का कोर्स है वो छह हजार सात सौ के आसपास आप लोगों को मिल जाएगा, ओके दोस्तों। तो मेरा कोड जरूर यूज करिएगा जब भी आप लोग सब्सक्रिप्शन ले। कोड मेरा आप लोगों के नीचे लिखा हुआ है, लोक लाइव L O K L I V, ठीक है दोस्तों। आज का पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है। गुड इवनिंग दोस्तों, मेरी क्लास के अंदर सभी लोगों का, सभी आदरणीयों का स्वागत है। Good evening, very good evening Prachi Agarwal ji, सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों मेरी क्लास के अंदर। गुड इवनिंग साक्षी सोनी जी, कल्पना पाठक जी, सभी आदरणीय लोगों का मेरी क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने 3 जून को विश्व साइकिल दिवस घोषित किया है? आंसर दीजिएगा दोस्तों। एस जे मोजो जी का आंसर आ गया है और उसके अलावा गुलाब ठाकुर जी का आंसर आया हुआ है। साकेत, स्वाति, रंजना, साक्षी, राज ठाकुर, दीक्षा साहू, कल्पना पाठक जी, इतने लोगों का अभी तक मेरे पास में आंसर आया हुआ है। जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट करिए दोस्तों, जल्दी जल्दी आंसर दीजिएगा। साकेत जी, प्रियंका राजौरिया जी, समीक्षा श्रीवास्तव जी, सुधा राजपूत जी, इतने लोगों का अभी तक मेरे पास में आंसर आ गया। बिल्कुल, संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा 3 जून को विश्व साइकिल दिवस के रूप में घोषित किया गया। दोस्तों इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। विश्व साइकिल दिवस के रूप में 3 जून को मनाने की क्या आवश्यकता पड़ गई दोस्तों। साइकिल एक ऐसा परिवहन का साधन है जिसमें कि दो तरीके के फायदे आप लोगों को मिलते हैं। पहला कि इसके माध्यम से पर्यावरण प्रदूषण नहीं होता है और दूसरा फायदा है कि स्वास्थ्य के लिए भी ये लाभदायक है। इन उद्देश्यों को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र ने 3 जून को विश्व साइकिल दिवस घोषित किया गया है ताकि साइकिल के उपयोग को बढ़ावा मिले। साइकिल के उपयोग को बढ़ावा देने, साथ ही साथ आप लोगों के स्वास्थ्य में वृद्धि करने और पर्यावरण प्रदूषण से पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए साइकिल के उपयोग के विषय में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिवस को मनाने की घोषणा की। सबसे पहली बार अगर हम बात करें दोस्तों तो 2018 में सबसे पहली बार 3 जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया गया था। विश्व साइकिल दिवस मनाए जाने का और भी फायदा ये है कि देशों का कार्बन क्रेडिट भी क्या है, बन रहा है। तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं दोस्तों साइकिल दिवस के साथ में यदि हम बात करें तो, है ना। नॉर्मली हम लोग देखें तो साइकिल दिवस क्या होता है, हमें लगता है कि क्या होता होगा साइकिल दिवस मनाने से, लेकिन साइकिल दिवस वर्तमान प्रदूषणकारी वैश्विक व्यवस्था में काफी इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, जो कि आगे चल करके पर्यावरण प्रदूषण से रक्षा कर सकता है और सतत विकास में, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में आप लोगों की मदद कर सकता है। इसी उद्देश्य के साथ में संयुक्त राष्ट्र ने इसको 3 जून को विश्व साइकिल दिवस मनाने के रूप में क्या किया है, घोषित किया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है दूसरा प्रश्न जो है, अच्छा बहुत लेट पहुंचता है। चलिए दोस्तों अगला दूसरा प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। पीएम नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को सशक्त बनाने के लिए चैंपियन प्रौद्योगिकी मंच लॉन्च किया? ये मंच लॉन्च किया दोस्तों, चैंपियन प्रौद्योगिकी मंच लॉन्च किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। चलिए एस जे मोजो जी, राज ठाकुर जी, दीक्षा साहू, एस जे मोजो, गुलाब ठाकुर जी, रंजना खरे, कल्पना सपना, इतने लोगों ने मुझे आंसर दिया है। स्वाति, शुभम, साकेत, समीक्षा, साक्षी सोनी, प्रियंका राजौरिया जी, सौरभ जी, इतने लोगों ने मुझे आंसर दिया है और बिल्कुल एकदम सही आंसर है आप लोगों का जो है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों के लिए चैंपियंस प्रौद्योगिकी मंच लॉन्च किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। एस एम एस एम ई जो हमारे उद्योग हैं उनके लिए लॉन्च किया गया है ये वाला चैंपियंस टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म। क्या है ये देख लेते हैं। आप लोग की स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 1 जून 2000 को सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग, जिनको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं micro small and medium enterprises, की समस्याओं में समाधान निकालने के लिए चैंपियंस नामक एक पोर्टल को लॉन्च किया। चैंपियंस नामक ये पोर्टल जो है दोस्तों, इसका मेन जो ऑफिस रहेगा वो दिल्ली में रहेगा और जितने भी राज्य हैं उन सभी राज्यों के अंदर इसका एक छोटा-छोटा ऑफिस जरूर स्थापित किया जाएगा।
इसके माध्यम से क्या किया जाना है दोस्तों, आप सभी लोगों को मालूम है कि कोविड नाइन्टीन की परिस्थिति में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है और इस नुकसान की भरपाई करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा ये चैंपियंस प्रौद्योगिकी पोर्टल लॉन्च किया गया है ताकि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों की जो भी समस्याएं हैं उनका समाधान किया जा सके और जब कोविड नाइन्टीन खत्म होगा, कोविड नाइन्टीन की समस्या से निदान पा लिया जाएगा, तब सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों को किस तरीके से बढ़ावा दिया जा सकेगा, इसके विषय में भी चैंपियंस प्रौद्योगिकी पोर्टल को लॉन्च किया गया है। तो काफी अच्छी पहल है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। यही सारी बातें दोस्तों यहाँ पर लिखी गई है जो मैंने आपको सूक्ष्म तरीके से और काफी सरल शब्दों में बताई है। तो चैंपियंस प्रौद्योगिकी पोर्टल जो है काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों के विकास के लिए वर्तमान कोविड नाइन्टीन की इन समस्या के अंदर। अगला प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है कि भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश के जी बालकृष्णन ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्री पर एक नई जीवनी का विमोचन किया गया है? दोस्तों जितने भी लोग क्लास के अंदर हैं बहुत ही बढ़िया जवाब दिया है सभी लोगों ने। तीसरा प्रश्न आज का जो कि करंट अफेयर से रिलेटेड है कि भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश के जी बालकृष्णन ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्री पर एक जीवनी का विमोचन किया है? जल्दी से आंसर दीजिए फटाफट फटाफट फटाफट। एस जे मोजो जी का, राहुल दीक्षित जी का, साकेत शर्मा, एस जे मोजो, सपना रावत, इतने लोगों का आंसर अभी तक मेरे पास आया हुआ। जल्दी जल्दी दीजिएगा आंसर। शुभम, भारती, अविनाश, स्वाति, सुधा, राज, ओम, कल्पना, रंजना, समीक्षा श्रीवास्तव जी, साक्षी सोनी जी, इतने लोगों ने अभी तक मुझे आंसर दिया है। गजेंद्र, नेहा, लक्ष्य, शुभम एंड दीपांशु मिश्रा, इतने लोगों का आंसर मेरे पास में है। बिल्कुल नरेंद्र मोदी जी के ऊपर उन्होंने जीवनी को लिखा है दोस्तों के जी बालकृष्णन के द्वारा। अब ये जो लिखा गया है ऐसे आ, उनके ऐसे अनटचेबल जो घटनाएं हैं जो कि मोदी जी के साथ में घटी हुई हैं या उनके जीवन के वो दृश्य जिनको कि बहुत सारे लोग जानते नहीं हैं, उसके विषय में नरेंद्र मोदी जी के विषय में के जी बालकृष्णन और उनके साथ में एक और सहायक लेखक हैं, दोनों ने मिलकर के जो बुक लिखी है उस बुक का नाम दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है। बुक का नाम है Narendra Modi harbinger of prosperity and apostle of world peace. ये उस बुक का नाम है जो कि नरेंद्र मोदी जी के ऊपर लिखी गई है, के जी बालकृष्णन के द्वारा लिखी गई है। उनके साथ एक और उनके सहायक लेखक भी हैं, दोनों ने मिलकर के ये बुक लिखी हुई है। दोस्तों इसमें यहाँ पर देखिए कि अगर हम बात करें तो जो नरेंद्र मोदी जी की कहानी है पूरी उसके अंदर दी गई है कि किस तरीके से उन्होंने कहाँ से अपना जीवन चालू किया, फिर चाय बेचना चालू किया, फिर चाय बेचते बेचते उन्होंने कितना संघर्ष किया। उस पूरे संघर्ष की कहानी को इस बुक के अंदर लिखा गया है। और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि सार्वजनिक जीवन में नरेंद्र मोदी जी की नहीं आई हुई है, वो सारी बातें इसके अंदर हैं। नाम है इस बुक का दोस्तों, ध्यान से सुन लीजिएगा, Narendra Modi harbinger of prosperity and apostle of world peace, ये इस बुक का नाम है जो के जी बालकृष्णन जी के द्वारा लिखी गई है। ये है दोस्तों वो बुक और ये है उस बुक के दृश्य, ये है दोस्तों के जी बालकृष्णन और ये है उनके सहायक लेखक। अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोग की स्क्रीन के ऊपर, क्या कर सकते हैं, है तो है, है ना दोस्तों। जितने भी लोग क्लास के अंदर हैं और जितने भी लोग इस क्लास को देख रहे हैं, सभी लोग प्लीज तीन से चार सेकंड लगेंगे, जल्द से जल्द जाकर के लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइए। उससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, ताकि मैं रोज आप लोगों के लिए इस तरीके की नई नई चीजें लाता रहूं जो आप लोगों के करंट अफेयर में आप लोगों को काफी ज्यादा सहायता कर सकती है। बस तीन से चार सेकंड लगेंगे, जल्द से जल्द जाकर के और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइएगा दोस्तों, जल्दी जाइए। कर दिया, thank you, धन्यवाद, स्वागत है दोस्तों सभी लोगों का। जिन लोगों ने भी मेरे इस वीडियो को लाइक किया हुआ है उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, क्योंकि उससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है, मुझे कॉन्फिडेंस मिलता है, ताकि मैं आप लोगों के लिए निरंतर इस तरीके की चीजें लाता रहूं। चलिए दोस्तों, अंडमान और निकोबार कमान के कमांडर इन चीफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जल्दी से आंसर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, thank you, धन्यवाद। आप पीडीएफ कैसे प्राप्त कर सकते हैं? बिल्कुल अभी मैं बताता हूं कि आप किस तरीके से पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आपको दो ग्रुप का सहारा ले सकते हैं। एक मेरा Telegram ग्रुप है जिसका नाम है at the rate Lokendra sir. इस Telegram ग्रुप के ऊपर आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मेरा Telegram ग्रुप का लिंक है at the rate Lokendra sir, इससे प्राप्त कर सकते हैं, या फिर at the rate M P P S C ten इस ग्रुप के अंदर भी शामिल होकर के आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। दो ग्रुप है दोस्तों, एक मेरा है और एक Unacademy MPPSC VYAPAM का ग्रुप है, ठीक है। दोनों ही जगह जाकर के आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, अनअकैडमी ये है ना, आप देखो जो आप लोगों का आप लोगों का वीडियो ये चल रहा है उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram ग्रुप MPPSC 10 का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के भी उस MPPSC VYAPAM के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, बहुत सारे लोगों ने मुझे आंसर दिया है, बिल्कुल मनोज पांडे जो हैं इसका आंसर है दोस्तों। मनोज पांडे, लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे को अंडमान निकोबार कमांड के कमांडर इन चीफ के रूप में नियुक्त किया गया है। देख लेते हैं ये हैं दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे जी, जिनकी नियुक्ति अभी अंडमान निकोबार के कमांडिंग इन चीफ के रूप में की गई है। ओके, चलिए अब इसके बाद हम आगे की बात करते हैं। अगला है दोस्तों आप लोग की स्क्रीन के ऊपर व्यक्तित्व से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं MPPSC के अंदर कि ये व्यक्तित्व कहाँ नियुक्त की गई है, इन व्यक्तित्व का संबंध किससे था, ओके, या ये व्यक्ति जो इनका हाल ही में निधन हुआ है उसका संबंध किससे, इस तरीके के क्वेश्चंस करंट अफेयर से पूछे जाते हैं MPPSC और VYAPAM दोनों ही एग्जामिनेशन के अंदर। ओके, चलिए तो बॉबी जो मोरो हाल ही में इनका निधन हो गया है, वह एक थे, जल्दी से आंसर दीजिएगा, वह एक क्या थे? बॉबी जो मोरो जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह एक थे, क्या थे दोस्तों? ओके, हाँ, कल्पना जी का आंसर आया हुआ है, एस जे मोजो का आंसर आया हुआ है, शुभम तिवारी, राज ठाकुर, राहुल दीक्षित, स्वाति मिश्रा, भारती सिंह, इतने लोगों का आंसर दोस्तों आया हुआ है। बिल्कुल ये एक धावक थे, ठीक है, धावक मतलब के दौड़ने वाले व्यक्ति थे बॉबी जो मोरो। इन ये कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं दोस्तों। इनके विषय में जो इम्पोर्टेंट बात है, क्यों इनका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि दोस्तों 1956 में मेलबोर्न ओलंपिक में तीन स्वर्ण पदक जीतने वाले अमेरिकी धावक हैं। तो एक ही ओलंपिक के अंदर तीन गोल्ड मेडल इनके द्वारा जीती गए थे, जिनका नाम है बॉबी जो मोरो। इनका चित्र देख लेते हैं बॉबी जो मोरो जी का। ये हैं दोस्तों बॉबी जो मोरो जी, जिन्होंने मेलबर्न ओलंपिक 1956 के अंदर तीन गोल्ड मेडल जीते थे। ओके, और इसलिए इनके विषय में प्रश्न पूछे जाने की काफी ज्यादा संभावना है। यहाँ पर देख लीजिए आप, मेलबर्न ओलंपिक में वर्ष 1956 में बॉबी जो मोरो के द्वारा 100 मीटर, 200 मीटर और 4 इंटू हंड्रेड मीटर में स्वर्ण पदक जीता गया था और वे अमेरिका के प्रसिद्ध एथलीट जेसी ओवेंस के बाद ऐसा करने वाले दूसरे एथलीट बन गए थे। ठीक है, चलिए फिर यहाँ पर और भी कुछ चीजें लिखी। इसके बाद अमेरिका के कार्ल लुइस और जमैका के उसेन बोल्ट ने भी ये उपलब्धि प्राप्त की थी, लेकिन उसके पहले ही बॉबी जो मोरो, जो उसेन उसेन बोल्ट है दोस्तों, उन्होंने भी ये उपलब्धि प्राप्त कर ली है, लेकिन उसके पहले ये काफी महत्वपूर्ण धावक हैं जिन्होंने बॉबी जो मोरो जिनका नाम है, जो कि अमेरिका के, इन्होंने ये वाली उपलब्धि प्राप्त की थी। बिल्कुल तीन गोल्ड मेडल इनको प्राप्त हुए थे। चलिए बाकी इनके सामान्य जीवन की जानकारी है दोस्तों कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, इस तरीके की बाकी जो क्वेश्चंस बन सकते हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। बाकी आप लोग पीडीएफ में सारी बातें पढ़ लीजिएगा। पीडीएफ दो जगह मिल जाएगा, at the rate Lokendra sir नामक Telegram लिंक को सर्च करके उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें मिल जाएगा। और at the rate M P P S C ten ये भी एक Telegram लिंक है जो कि Unacademy MPPSC VYAPAM का ग्रुप है, उसके ऊपर भी आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी।
ओके दोस्तों, चलिए, अरब सागर में एक तेजी से बढ़ते हुए अवदाब ने नामक एक गंभीर चक्रवात के तेज होने की भविष्यवाणी कर दी है। बिल्कुल दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने इसका जवाब मुझे सही दिया हुआ, बहुत सारे लोगों ने जवाब सही दिया हुआ है। एस जे मोजो, राज ठाकुर, साकेत, सा, समीक्षा श्रीवास्तव, साकेत वर्मा, दीक्षा, कल्पना, सपना, निधि नित्या जी, रंजना खरे जी, शुभम तिवारी जी, साक्षी, सुधा, शुभम, ओम वर्मा, नेहा दलक, शिवांगी गर्ग, प्रतीक्षा सिंह, गजेंद्र शिवहरे, प्रियंका राजौरिया जी, मंजू तिवारी जी और स्वाति मिश्रा। बहुत सारे लोगों ने मुझे इसका सही जवाब दिया। बिल्कुल, निसर्ग, निसर्ग नामक तूफान दोस्तों अरब सागर में बनने की इसकी संभावनाएं बढ़ गई हैं, ठीक है, अरब सागर में। और ये कहाँ आएगा? ये महाराष्ट्र होते हुए, महाराष्ट्र होते हुए ये कहाँ जाएगा? गुजरात की तरफ जाएगा, ठीक है, गुजरात की तरफ इसके जाने की संभावनाएं बताई जा रही हैं। और इसके लिए बहुत सारी चीजें दोस्तों कही गई हैं। निसर्ग, निसर्ग ये जो नाम दिया गया है, ये जो नाम दिया गया है वो किसके द्वारा दिया गया है? बिल्कुल बिल्कुल सपना रावत, बहुत ग्रेट, बहुत अच्छा पढ़ाई कर रही हैं आप सपना जी। बांग्लादेश के द्वारा ये नाम दिया गया है जिसको निसर्ग कहा गया है। अरे वाह <laughs> चलिए देखो, ये सारी इंफॉर्मेशन इसके विषय में लिखी गई है दोस्तों। एक चीज मैं आप लोगों को यहाँ पर और बताना चाहता हूँ कि देखिए, जब भी चक्रवात आता है तो चक्रवात के समय पर कितने प्रकार की चेतावनी दी जाती है दोस्तों। रेड अलर्ट किया जाता है, ऑरेंज अलर्ट किया जाता है, ठीक है, येलो अलर्ट किया जाता है और ग्रीन अलर्ट किया जाता है, ठीक है। चार प्रकार की चेतावनी दी जाती है जब चक्रवात आता है। ग्रीन अलर्ट का मतलब है कि भैया कोई नुकसान नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं है। येलो अलर्ट का मतलब है कि भैया नुकसान हो सकता है, सावधानी बरतिएगा। ऑरेंज अलर्ट का मतलब है कि जब भी चक्रवात आएगा तो नुकसान होगा, नुकसान के समय परिवहन वगैरह सब कुछ क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे। ये वाली बात होती है ऑरेंज अलर्ट की, ठीक है। रेड अलर्ट का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है। और इसमें ऐसा बोला जाता है कि जो हवाएं चलेंगी वो 130 किलोमीटर से भी ज्यादा तेज गति से चलेंगी। और जब 130 किलोमीटर से भी ज्यादा गति से हवाएं चलेंगी तो इसका मतलब ये दोस्तों कि उस स्थान पर जहां पर ये हवाएं चलेंगी बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये बात बातें यहाँ पर सारी लिखी गई है दोस्तों कि मौसम, भारत मौसम विज्ञान विभाग ने महाराष्ट्र और गोवा में चक्रवात निसर्ग के कारण खराब मौसम की चेतावनी जारी की है।
और इस चक्रवात को निसर्ग नाम बांग्लादेश के द्वारा प्रस्तावित किया गया है। हाल ही में अरब सागर में भारत के मध्यम पश्चिम तटीय क्षेत्र में अवदाब क्षेत्र का निर्माण हुआ, मतलब निम्न दबाव का क्षेत्र दोस्तों बना हुआ है। उसके कारण भारत के मौसम विभाग ने महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, ठाणे, पालघर, राजगढ़ के लिए रेड अलर्ट जारी किया। दोस्तों मुंबई, ठाणे, पालघर, राजगढ़ के लिए क्या किया गया है, महाराष्ट्र में रेड अलर्ट जो है दोस्तों जारी किया गया है। तो मैंने आपको बताया ही था अभी कि कितने प्रकार से जो है चेतावनी दी जाती है, तो इतनी जगह पर रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है, तो मतलब कि काफी भयंकर हो सकता है ये तूफान। ओके, चलिए बाकी की जो चक्रवात का जो मार्ग है मैंने आपको बता दिया, महाराष्ट्र से होते हुए गुजरात की तरफ जाएगा। ओके, बाकी इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर देखिए लास्ट में कुछ बाकी की जो मैंने बताई है वही सारी चीजें हैं, ठीक है। आप लोग जैसे कि चक्रवात का जो मार्ग है 3 जून को रहेगा, इस तरीके की जो बातें हैं वो पीडीएफ में भी पढ़ी जा सकती हैं। जो समझने वाली चीज है वो मैंने सारी आप लोगों को बता दी है, ठीक है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने इन क्षेत्रों में तेज हवा, एक विशेष प्रकार की हवा चलेगी दोस्तों जब निसर्ग नामक ये तूफान, ये चक्रवात आएगा, जिसे गेल विंड कहा जाता है। जब निसर्ग नामक तूफान आएगा तो एक विशेष प्रकार की विंड चलेगी जिसे गेल विंड कहा जाता है। इसकी चेतावनी भी जारी की गई है। गेल विंड की गति 34 से 47 नॉट के बीच होती है, 34 से 47 नॉट के बीच इतनी तेज ये हवाएं चलती है। और एक नॉट के बराबर का मतलब होता है 1.85 किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर। तो 1.85 किलोमीटर प्रति घंटा मतलब एक नॉट होता है। इंटू यदि हम 34 से 47 की बात करेंगे तो ये काफी ज्यादा हो जाएगा। ओके, तो ऐसी परिस्थिति में गेल विंड जो होता है वो चलने की संभावना है निसर्ग के कारण। ओके, चलिए साकेत जी बिल्कुल विजिबल हो रहा है आपका कमेंट, बिल्कुल विजिबल हो रहा है, बिल्कुल विजिबल हो रहा है। ओके, आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपका कमेंट विजिबल हो रहा है। चलिए, आपका नाम भी लिया था हमने साकेत जी। ओके, हाँ जी। सातवां प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर कि राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह association of Commonwealth universities UK का सदस्य है। Okay, association of Commonwealth university UK का सदस्य है। और सेकंड पॉइंट है, यह कर्नाटक सरकार द्वारा 1996 में स्थापित किया गया था। जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा दोस्तों। अभिषेक दहायत जी गुड इवनिंग, आंसर दीजिए दोस्तों। राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय। With context to the Rajiv Gandhi University of Health Science, consider the following statements.
एस जे मोजो जी ने आंसर दिया है, राज ठाकुर जी का आंसर आया हुआ है, अमित प्यासी जी गलत हो गया है, निधि नित्या जी का सही है, सपना रावत का सही है, good evening Jitendra Pal ji and Kalpana Pathak का, रंजना खरे का, उसके बाद में काफी सारे लोगों का, स्वाति, दीपांशु, जितेंद्र, शुभम तिवारी जी, साकेत वर्मा जी, साकेत शर्मा जी, सॉरी, नेहा अदलक, बिल्कुल इतने लोगों का आंसर दोस्तों ये सही आया हुआ है। गुड इवनिंग अमित प्यासी जी, समीक्षा श्रीवास्तव जी का भी आंसर सही है, बिल्कुल बी, बीस का आंसर सही है दोस्तों। मतलब राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के विषय में अभी हम लोग सारी इंफॉर्मेशन लेते हैं। दोस्तों जितने भी लोग क्लास के अंदर नए हैं प्लीज जाकर के दो या तीन सेकंड में आपको लगेंगे और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइएगा। जितने भी लोग इस वीडियो को ऑफलाइन देखेंगे प्लीज आप लोग लाइक जरूर करिएगा और शेयर जरूर करिएगा ताकि आप लोगों के दोस्त लोगों को भी इसका फायदा हो जाए और साथ ही साथ लाइक करने से मुझे प्रोत्साहन मिले, मुझे कॉन्फिडेंस मिले, मोटिवेशन मिले, ताकि मैं इसी तरीके की और अच्छी अच्छी चीजें आप लोगों के करंट अफेयर के लिए आप लोगों के लिए लाता रहूं। तो जितने भी लोग हैं दोस्तों प्लीज जाकर के जरा लाइक कर दीजिएगा। देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन जो अभी हम लोगों ने बात की है। ओके चलिए, thank you Deepanshu Mishra ji. आ, देखते हैं दोस्तों इसका एक्सप्लेनेशन क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में एक जून को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से प्रतिष्ठित राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, जो कहां पर है दोस्तों, बेंगलुरु में है। ओके, प्रतिष्ठित राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय बेंगलुरु के रजत जयंती समारोह और शोध लेखों के संकलन को क्या किया है उन्होंने, विमोचन किया। मतलब कि रजत जयंती समारोह का उन्होंने क्या किया है, उद्घाटन किया है। साथ ही साथ उन्होंने शोध लेख, इसके जो रिसर्च पेपर्स हैं उनका भी क्या किया है, उनको भी जारी किया है। राज्य सरकार ने आधुनिक चिकित्सा में उचित व्यवस्थित शिक्षण, प्रशिक्षण और अनुसंधान के उद्देश्य से एक विविधता स्थापित करने के उद्देश्य से राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के माध्यम से इसकी स्थापना की थी। और इसकी स्थापना की जो बात हुई है दोस्तों, बंगलुरु में है, सबको पता है ये तो, है ना, 1996 में हुआ है, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है। कर्नाटक सरकार के द्वारा 1996 में इसकी स्थापना की गई थी। यह दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज और है इसके साथ में कि यह भारत में सबसे बड़ा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, इंडिया का लार्जेस्ट स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, it is the largest health science university in India. Okay, largest है दोस्तों, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। कौन सा, फिर से सुन लो आप लोग, राजीव गांधी विज्ञान विश्वविद्यालय, ठीक है, राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, इंडिया का लार्जेस्ट स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय उन्नीस सौ छियानवे में स्थापित किया गया था। अभी में इस, अभी अभी इसकी रजत जयंती मनाई गई है और साथ ही साथ इसके रिसर्च पेपर को भी जारी किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। यहाँ पर एक चीज जो लिखी हुई थी, जो सेकंड वाला पॉइंट था वो भी सही है दोस्तों, देख लीजिए। RGUHS जो है वो association of Commonwealth universities UK का भी क्या है, सदस्य। तो ये भी इसका पॉइंट जो है, दूसरा वाला पॉइंट भी जो है वो क्या होता है यहाँ पर आकर के फुलफिल होता है, मतलब कि दोनों ही पॉइंट्स उसके जो थे वो सही थे। ओके, चलिए अब इसके बाद आगे की बात करते हैं दोस्तों। केंद्र सरकार ने, इसके बाद आगे की बात कर लेते हैं कि केंद्र सरकार ने देश के छोटे व्यवसायों में लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से किस ऋण की शुरुआत की है, किस प्रकार के ऋण की शुरुआत की है। ये भी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्तमान में जो छोटे व्यवसाय हैं वो तो पूर्णतः उनको तो बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है कोविड नाइनटीन के संदर्भ में। प्रियंका राजौरिया जी का आंसर मेरे पास में आया हुआ है, दीक्षा साहू जी का आंसर मेरे पास में आया हुआ है, and Jitendra Pal, S J Mojo, Gajendra Shivhare, Om Verma, Shubham Tiwari ji, Bharti Singh, Kalpana Pathak, Sapna Rawat, Saket Sharma ji, इतने लोगों का दोस्तों अभी तक मेरे पास में आंसर आ गया है। समीक्षा, प्रतीक्षा, दीपांशु, राज, सुधा, निधि नित्या जी, बिल्कुल इतने लोगों का आंसर तो आया है, लेकिन कुछ लोगों ने आंसर गलत दिया है। निधि नित्या जी थोड़ा गलत हो गया आंसर, ए इसका आंसर है। मुद्रा शिशु ऋण योजना ये चालू की है दोस्तों, इसके विषय में आप लोगों की स्क्रीन के सामने है कि सरकार ने मुद्रा शिशु ऋण योजना के तहत कुटीर उद्योग और छोटे व्यवसायों के लिए 1500 करोड़ की ब्याज सबवेंशन योजना की क्या की है, शुरुआत की है। इस योजना के तहत लाभार्थियों के द्वारा एक वर्ष के लिए दो प्रतिशत ब्याज का लाभ उठाया जा सकता है। मतलब इस योजना के तहत जो ऋण लिया जाएगा दो प्रतिशत की उसको क्या मिलेगी, सब्सिडी मिलेगी दोस्तों, ठीक है। सरकार ने सड़क के किनारे फेरी वालों के लिए पांच हजार करोड़ रुपए के पैकेज की क्या की है, घोषणा की है। दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छी चीजें हैं इस योजना के तहत, जैसे कि जो मुद्रा शिशु ऋण योजना है उसमें दस हजार तक का ऋण भी आप ले सकते हैं। सभी लोगों को मालूम है दोस्तों वर्तमान कोविड नाइन्टीन की परिस्थिति में जो सड़क पर व्यापार करते थे, जो फेरी वाले होते थे, उनको काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। बड़ी कंपनियों का तो ऐसा है कि उनके मालिकों के पास में पैसा ऑलरेडी है, है ना, तो उनके लिए इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो सड़क पर आ, अपना व्यवसाय करते, जो फेरी वाले होते हैं, उनके साथ में बड़ी दिक्कतें हो गई हैं, उनके तो खाने के भी लाले हो गए हैं। तो इसलिए सरकार ने कोविड नाइन्टीन की इस परिस्थिति के बाद और वर्तमान में भी अगर उन लोगों को इस तरीके की ऋण चाहिए है तो भारत सरकार ने उनके लिए जो है मुद्रा शिशु ऋण योजना जो है स्टार्ट की। यहाँ पर और भी बहुत सारी चीजें इसके विषय में लिखी गई हैं दोस्तों, जो मैंने बताया है वही सारी बातें यहाँ पर हैं। इसका पीडीएफ आप लोगों को दो जगह पर मिल जाएगा, दो Telegram ग्रुप के ऊपर, एक मेरा खुद का Telegram ग्रुप है जिसका नाम है, जिसका लिंक है at the rate Lokendra sir, और दूसरा जो Telegram लिंक है उसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया जो कि Unacademy MPPSC VYAPAM का ग्रुप है, तो वहां पर भी आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोग की स्क्रीन के ऊपर। अगला प्रश्न है, बिल्कुल शुभम तिवारी जी, बिल्कुल शुभम तिवारी जी, आप लोगों को पीडीएफ जो है वो दोनों जगह पर मिल जाएगी, दोनों ग्रुप के ऊपर रोज डलती है इसकी पीडीएफ। ठीक है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने हाल ही में कौन सा ऐप लॉन्च किया है? S J Mojo Raj, S J Mojo ji का आंसर सही है, साकेत शर्मा जी का, समीक्षा समीक्षा गलत हो गया, आ, सपना, आ, दीपांशु, साकेत सोनी, प्रियंका राजौरिया जी, आ, निधि गलत हो गया, दिल्ली कोरोना इसका आंसर है दोस्तों। ओके, इसका जो आंसर है, इस ऐप का नाम है दिल्ली कोरोना, आप लोगों की स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है। ठीक है, कि भारत की राजधानी दिल्ली में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने हाल ही में दिल्ली कोरोना ऐप लॉन्च किया। ये ऐप क्यों लॉन्च किया गया? दिल्ली के अंदर जितने भी हॉस्पिटल्स हैं दोस्तों, वहां पर ये ऐप ये पता लगा लेगा कि भैया वहां पर कितने बेड और कितने वेंटिलेटर्स खाली हैं, क्योंकि जितने भी हॉस्पिटल्स हैं सब लोगों को इन्फॉर्मेशन दी गई है कि भैया आपको इस ऐप के अंदर अपनी इंफॉर्मेशन अपडेट करते जाना कि आपके यहाँ पर कितने बेड और वेंटिलेटर्स हैं। ऐसी कंडीशन में जो जो भी बीमार व्यक्ति है उसको काफी ज्यादा फायदा होगा। कैसा फायदा होगा कि भैया इस हॉस्पिटल के अंदर देखो, पहले जैसे आपको क्या लगा, आपको लगा कि आपको कोरोना की प्रॉब्लम है, है ना, जैसे आपको सिम्टम्स दिखने लगे तो आप क्या करोगे, उस ऐप में देख लोगे कि भैया मुझे किस हॉस्पिटल में जाना चाहिए, कहाँ पर मेरे लिए अच्छी सुविधा हो सकती है, कहाँ पर मुझे बेड मिल सकता है, कहाँ पर मुझे वेंटिलेटर की सुविधा मिल सकती है अगर मेरी तबीयत इतनी ज्यादा खराब हो सकती है तो। तो उस ऐप के माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी, तुरंत अपना फोर व्हीलर टू व्हीलर पकड़ें और उस हॉस्पिटल के अंदर जा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी सुविधा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने इस दिल्ली कोरोना ऐप के माध्यम से उपलब्ध कराई है। दोस्तों यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक ये ऐप क्या किया जाएगा, अपडेट किया जाएगा कि सुबह 10 बजे कितने बेड बचे, ठीक है, फिर शाम को 6 बजे कितने बेड बचे, कितने वेंटिलेटर बचे, वो उसमें अपडेशंस कर दी जाएगी। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं निधि नित्या जी, कोई बात नहीं। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, तलाक के बाद तलाक के बाद कंपनी के कितने करोड़ शेयर मुआवजे के तौर पर प्राप्त होने से युआन लिपिंग दुनिया की सबसे अमीर महिलाओं की सूची में शामिल हो गई है? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, है ना निधि जी, बताइए दोस्तों, इसका आंसर मैं बता देता हूं दोस्तों, 16.13 करोड़ शेयर, ठीक है। युआन लिपिंग जो है वो दुनिया की अमीर महिलाओं में अब क्या हो गई हैं, शामिल हो गई। देख लेते हैं इनके विषय में जो बातें हैं। वैक्सीन बनाने वाली एक कंपनी है जिसका नाम है शेंझेन कटंग कंगटाई, ठीक है, शेंझेन कंगटाई बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, ये वैक्सीन बनाने वाली एक कंपनी है दोस्तों। इस कंपनी के चेयरमैन ड्यू वेइमिन का अपनी पत्नी से तलाक हो गया है। तलाक होने के बाद उन्होंने उनको मुआवजे के रूप में 16.13 करोड़ शेयर दिए हैं, जिसके कारण वो दुनिया की अमीर महिलाओं में शामिल हो गई है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद दोस्तों आज का इस सेगमेंट का दूसरा, हाँ <laughs> ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन हो गया था, है ना। आ, ये दूसरा सेगमेंट है दोस्तों हमारा, और इस सेगमेंट के अंदर हम बात करते हैं कि एक करंट एक मैप की हम लोग बात करते हैं और उस मैप के अंदर हम जानने का प्रयास करते हैं कि वो लोकेशन कहाँ पर है, ठीक है। जितने भी लोग इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, आपको ये बताना है कि यह एक ऐतिहासिक स्थल है, यह एक ऐतिहासिक स्थल है। यहाँ प्रसिद्ध बावड़ी भी है जिसका निर्माण गोंड शासक देवगढ़ ने करवाया था। ओके, बताइएगा दोस्तों जल्दी से, यह एक ऐतिहासिक स्थल है जहां प्रसिद्ध बावड़ी है जिसका निर्माण गोंड शासक देवगढ़ ने करवाया था। बालाघाट में है ये, ओके, हाँ बालाघाट में है। अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ, बहुत सारे लोगों ने मुझे आंसर दिया है, ग्रेट। मुझे यहाँ पर जो आंसर मिला है सपना के द्वारा सबसे आ, पहले जो है मुझे आंसर मिला, बिल्कुल हट्टा की बावड़ी, फिर उसके बाद आ, बालाघाट, आ, उसके बाद मुझे प्रियंका राजौरिया जी का, फिर उसके बाद जो मिला है साकेत शर्मा जी का आंसर सही मिला है, प्रियंका राजौरिया जी का आंसर सही है। बिल्कुल दोस्तों, आ, ये हट्टा में है, ठीक है, बालाघाट के अंदर, ठीक है, बालाघाट में ये है, ओके। और यहाँ पर गोंड शासक देवगढ़ के द्वारा क्या बनाया गया था, एक बावड़ी, प्रसिद्ध बावड़ी का निर्माण करवाया गया था। दोस्तों इस तरीके के प्रश्न MPPSC में भी पूछे जा सकते हैं और VYAPAM में तो पूछे ही जा रहे हैं। VYAPAM जो हमारा सेगमेंट है जिसे हम लोग कहते हैं Madhya Pradesh professional examination board, okay, उसके अंदर तो इस तरीके के पूछे जाते हैं कि ये बावड़ी कहाँ पर है। MPSI में पूछ लिया जाता है, है ना, MPSI में पूछा गया लास्ट बार के में, ये बावड़ी कहाँ है, तो वो तालाब कहाँ है, तो वो नदी कहाँ है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो हट्टा की बावड़ी जिसे गोड़ शासक देवगढ़ के द्वारा बनवाया गया था और ये बालाघाट के अंदर है। ओके दोस्तों, तो ये हमारा दूसरा सेगमेंट आज खत्म होता है। कल का हम लोग क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि कल हम लोगों ने क्या-क्या current affairs जो हैं पढ़े थे, और क्विक रिवीजन के बाद हमारा ये क्लास जो है वो खत्म होगा दोस्तों। चलिए कल की क्लास देख लेते हैं। तेलंगाना स्थापना दिवस मनाया जाता है, 2 जून को मनाया जाता है, है ना। काफी ज्यादा विस्तार से इसके विषय में हमने देखा था। फिर terminal high altitude area defence जो थाड़ नामक प्रणाली लगाई गई है वो किस देश के द्वारा स्थापित की गई है, तो दक्षिण कोरिया के अंदर इसको स्थापित किया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा चीन के ऊपर दबाव बनाने के लिए। तो इस पर भी काफी विस्तृत हमारी चर्चा हुई थी, है ना, और पीडीएफ मैंने आपको इसकी उपलब्ध कराई दी है। फिर उसके बाद में बैट डेल स्कॉर्पियन स्कॉर्पियन फिश जो है, बैट डेल स्कॉर्पियन फिश जो है उसके विषय में भी कल मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी, ठीक है। और ये दोनों ही इसके आंसर सही थे कि मछली को बिच्छू मछली कहा जाता है क्योंकि इसके कारण रीढ़ की, इसके रीढ़ के हड्डी में क्या होता है, वहां पर न्यूरोटॉक्सिक विष होता है। शिकार के समय अपना रंग बदल लेती है। मन्नार की खाड़ी में मिली है, किसको, किस इंस्टीट्यूशन को मिली है, central marine fisheries research institute को ये मिली हुई है, है ना, मन्नार की खाड़ी में मिली हुई है। तो काफी इंपॉर्टेंट ये एक खोज हुई है हमारे यहाँ पर, ओके। फिर उसके बाद में कल हमने पढ़ा था कि निम्न में से किस संगठन ने पीपीई और अन्य सामग्रियों के कीटाणु शोधन के लिए अल्ट्रा स्वच्छ यूनिट विकसित की है, तो डीआरडीओ के द्वारा जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होते हैं दोस्तों, जो कि डॉक्टर्स के द्वारा नर्स के द्वारा पहना जाता है, उसको कीटाणु मुक्त करने के लिए डीआरडीओ ने इस यूनिट को प्रारंभ किया है। फिर उसके बाद में हमने कल देखा था जो अगला प्रश्न हमारा था कि मेरा जीवन मेरा योग, है ना, ये कहे जाने वाला एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो स्टार्ट किया गया है दोस्तों, वो किस आयुष मंत्रालय और भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के द्वारा स्थापित किया गया है। ये इसमें क्या किया जाएगा, इसमें जितने भी युवा हैं, इसके अलावा जितने भी वयस्क हैं और जितने भी योग प्रोफेशनल्स हैं, वो अपने वीडियो डालेंगे योग करके, और जब वो वीडियो डालेंगे योग करने के बाद में तो फिर उनको इनाम मिलेगा कि भैया जिसका सबसे अच्छा योग हो, योग करेगा उसको इनाम मिलेगा, वो वीडियो डालेंगे, ठीक है। और उस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के उसमें कितना कितना इनाम मिलेगा वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया था। फर्स्ट फर्स्ट जिसको आएगा उसको 1 लाख रुपए का, सेकंड को 50,000 रुपए का, तीसरे को 25,000 रुपए के इनाम मिलेगा। वाजिद खान के विषय में हमने कल इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ली थी कि वाजिद खान क्या है, संगीतकार हैं दोस्तों, है ना। ये वाजिद खान जिनका कि कोरोना के कारण अभी में क्या हुआ है, निधन हुआ है। फिर हाल ही में समाचार पत्रों में देखे गए जॉर्ज फ्लाइड कौन थे, तो इनके विषय में मैंने आपको बताया था कि अश्वेत अमेरिकी व्यक्ति थे, अश्वेत अमेरिकी व्यक्ति थे। तो इनकी जब वहां पर मृत्यु हुई है, कहाँ पर, अमेरिका में तो पुनः वहां पर अश्वेतों के विरुद्ध जो वहां पर एक्टिविटीज होती है अमेरिका में, उसके विरुद्ध अश्वेतों ने पुनः आंदोलन चालू कर दिया है। उस आंदोलन का नाम क्या है दोस्तों जो वहां पर चलता है? ब्लैक लिव्स मैटर नामक आंदोलन वहां पर चलता है, जो अश्वेतों के फेवर में चलता है, अश्वेतों की रक्षा के लिए वहां पर चलता है, ठीक है। फिर उसके बाद में जो अगला प्रश्न हम लोगों ने देखा था कि खेलो इंडिया ई पाठशाला किसके द्वारा चालू किया गया है, तो ये एक स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट अफेयर था जिसमें भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा खेलो इंडिया ई पाठशाला चालू किया गया है। तो इस पर भी हमारी काफी विस्तृत कल चर्चा हुई थी। ओके दोस्तों, फिर उसके बाद में निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने अंतरिक्ष यात्रियों को ले जाने वाला पहला निजी रॉकेट लॉन्च किया है? तो स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है दोस्तों, नासा की सहायता से, जिसमें दो यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन पहुंचाया गया है। उन दो यात्रियों के नाम है डग हार्ले और बॉब बेनकेन, इन दोनों को पहुंचाया गया है दोस्तों। अभी यात्रा पूरी सफल नहीं है, जब ये दोनों वापस पृथ्वी पर लौट आएंगे तब ये यात्रा सफल रहेगी। स्पेस एक्स एक प्राइवेट कंपनी है जिसने दो लोगों को स्पेस की यात्रा करवाई है दोस्तों। ये सफल हो जाती तो आगे चल करके आप भी अंतरिक्ष की यात्रा कर सकते हैं। और इसको ये दोनों लोगों को बैठाया जिसमें गया था, जो वास्तविक रूप से गया है अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के अंदर, उस उसका नाम क्या है दोस्तों? क्रू ड्रैगन कहते हैं। क्रू ड्रैगन ये रॉकेट का आगे वाला पार्ट होता है। ओके, क्रू ड्रैगन जो होता है रॉकेट का ये आगे वाला पार्ट होता है, ये वाला पार्ट तो पीछे छूट जाता है, ठीक है, और बूम कर देता है, बूस्ट कर देता है। उसके बाद क्रू ड्रैगन के अंदर बैठे हुए यात्री कहाँ पहुंच गए हैं? अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में जो है दोस्तों पहुंच गए हैं। ओके, चलिए फिर उसके बाद में कल हम लोगों ने ये एक मैप का क्वेश्चन भी सॉल्व किया था कि ग्यारहवीं शताब्दी में चंदेल परमार शैली के अनेक मंदिर यहाँ पर हैं और ये खरगोन के अंदर स्थित है। तो चंदेल परमार शैली के ग्यारहवीं शताब्दी के मंदिर कहाँ पर स्थित है? उन पावागिरी खरगोन के अंदर स्थित है, ठीक है। तो ये भी कल हम लोगों ने एक मैप का क्वेश्चन सॉल्व किया था। तो दोस्तों कल पुनः दस नए करंट अफेयर के साथ में मैं Lokendra Singh आप लोगों का दोस्त आपके साथ में पुनः आ जाऊंगा दोस्तों दस नए करंट अफेयर्स के साथ में। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं प्लीज दोस्तों लाइक जरूर करिएगा, मुझे मोटिवेशन मिलता रहे ताकि और नए नई चीजें मैं आप लोगों के लिए लाता रहूं। थैंक यू, धन्यवाद। कल मिलते हैं पुनः छह बजे।